कुकु टीवी हने रह गए हैं तू हराम कर मैं हैं ना मैं सारा काम करलेगा खान भी मैच बनाओं गर की साफ सफाई भी मैच करेगा हाँ थाउस्ती कहांnew है अब सारा काम specific करेगा वैसे दिज सासे की लिए अच्छ Σलसे की लिए पता नहीं कि दिन इन से हरी घर का सारा काम और मचली पकड़ने का काम अकेले ही करने लगा वो उर्मी को कोई भी काम करने नहीं देता था हरी बहुत खुश था कुछ दिनों बाद उर्मी ने एक चान से बच्चे को जन दिया हरी के खुशियों में चांदनी लग गई इस दिन का इंतजार उसे दस साल से था देवा रे देवा उर्मी बग हमारा बेटा कितना प्यारा है होगा ही आपका बेटा जो है वैसे अब इसका नाम क्या रखना है इसका नाम जै रखेंगे वाह अच्छा नाम है बच्चे के जन्म से हरी और उर्मी दोनों बहुत खुश थे अपसे हरी रोज जल्दी घर लोटता था अगा बाई यह उड़ा लवकर हाँ मुझे मेरे जै के साथ जो खेल ला था एक काम करो ना इसे भी अपने साथ दरिया पर ले जाओ वैसे सुझाओ बुरा नहीं है काई पर इसके साथ इसकी मा को भी ले जाओ तो क्या मतलब मतलब यह कि कल मैं तुम दोनों को दरिया गुमाने ले चलूँगा सची हाँ वाह मैं तो साल से दरिया पार नहीं गई कल चलेगी न होए उर्मी बहुत खुश थी वो समंदर की सेर करने जाने वाली थी अगली सुबह हरी और उर्मी अपने बच्चे के साथ समंदर के किनारे हरी चप्पु चला रहा था और उर्मी समंदर की सुंदर ता निहार रही थी किती सुंदर है ना हाँ दरिया के बीच में चलते हैं वहां का नजारा बहुत ही सुंदर है हरी नाव को दरिया के बीचो बीच ले गया चारो और बस समंदर ही समंदर था ले भारी मैंने बोला था ना तुझी ये नजारा पसंद आएगा हुई बहुत सुंदर है हरी और उरमी एक और दरिया देखी रहे थे तो दूसरी और दरिया में बड़ी-बड़ी लेहरे बनने लगी जब तक हरी का ध्यान लहरों पे गया वो लहर उनकी नाव के बहुत नज़िक आ चुकी थी और बस लहरों ने नाव को पलट दिया उर्मी हरी और जय तीनों अलग अलग दिशाओं में बहने लगे उर्मे उर्मे मेरा बच्चा अम मेरा बच्चा कहा है हरी को उर्मी मिल गई पर बच्चे का नामों निशान नहीं था हरी ने रोते रोते उर्मी को किनारे तक लाया और फिर किनारे पर दोनों फूट फूट कर रोने लगे मेरा जय मेरा जय मेरा बच्चा दस साल बाद हरी और उर्मी को बच्चा हुआ तो वो भी भगवान ने उनसे छीन लिया नन्हा जय समंदर की लहरों में बहते बहते पहाड़ी वाली किनारी पर पहुचा तब ही एक सपेरे का ध्यान बच्चे के रोने पर गया ये बच्चा यहां कैसे आया अरे पापरे सपेरे ने जट से बच्चे को पानी से उठा लिया इसके माता पिता कौन होंगे कहीं वो दोनों भी तो समंदर में नहीं डूब गए अरे रे रे यही होगा कोई और तो आसपास दिखाई नहीं दे रा मतलब दरिया ने उन्हें छीन लिया अब इस बेचारे बच्चे का क्या होगा लगता है भगवान ने ये जिम्मेदारी मुझे सौपी है आस से मैं ही इसका परिवार हो नथू सपेरा बच्चे को अपने साथ ले गया उसने बच्चे की अच्छे से देखभल करना शुरू की अब नथू ही उस बच्चे का सब कुछ था अरे रे रे मुन्ना को भूँक लगी है ये देख बाबा तेरे लिए दूद लाया है नथू अकेले रहता था और अब उसे अपने जिन्दगी का साथ ही मिल गया था ये चोटा बच्चा बच्चपन से साप के साथ खेलता था नहीं मुन्ना ऐसे नहीं सापों को ऐसे नहीं पकड़ते वो तुम्हें डस लेंगे नथू बच्पन से ही मुन्ना को सापों को पकड़ना सिखाने लगा और जब मुन्ना बड़ा हुआ तो वो पलक जपकते ही जहरीले से जहरीले साप पकड़ने लगा ये देखो बाबा मैंने कोब्रा पकड़ा है ये हुई नाम बाद तुने साबित कर दिया कि तू मेरा ही बेटा है कोई शक बाबा अब से आसपास के गाव में अगर कोई भी साप आ जाता तो वो लोग मुन्ना को ही बुलाने आते थे काका मुन्ना भईया है क्या क्या काम है वो हमारे गाव में साप आ गया है तो उसे पकड़ना है ठीक है, अरे मुन्ना, जा भई, तुझे बुला रहे हैं ठीक है पिताजी, अभी गया और अभी आया धीरे धीरे नथू की तबियत खराब रहने लगी मुन्ना परेशान था, उसका सब कुछ नथू ही तो था बाबा, मैं आपके लिए दवाईया लेकर आता हूं रुज्या बेटा, मुझे तुझे एक सच बताना है मैं दवाईया लेकर आजाओं, फिर बता देना नहीं बेटा, तुझे अभी सुनना होगा, तु मेरा खूंड नहीं है आज से 20 साल पहले, मैं पहाड़ी के पास बैठा था तभी मुझे तेरे रोने की आवाज सुनाई दी तु समुन्दर में बैह कर यहां आया था क्या? उस दिन मैंने तेरे माता पिता को ढूनने की पूरी कोशिश की लेकिन वो मुझे नहीं मिले तो मैंने मान लिया कि शायद वो ढूब गए होंगे और इसलिए मैंने तुझे अपने बेटे की तरह पाला तो क्या मेरे माता पिता जिन्दा हो सकते हैं? शायद हाँ और शायद नहीं भी पर तुझे उन्हें ढूनने की एक कोशिश तो करने ही चाहिए ठीक है बाबा? मुन्ना कभी अपने बाबा को भूलना मत ये आखरी शब्द कहकर नथू ने अपने प्राण छोड़ दिये बाबा! नथू के जाने से पहले मुन्ना बहुत दुखी था पर अब उसके दिमाग में अपने असली माता पिता को ढूनने का जुनून सवार था क्या मेरे मा बाबा जिन्दा होंगे? अगर होंगे तो कहां होंगे? कहीं वो मर तो नहीं गए पर अगर जिन्दा होंगे तो मुझे एक कोशिश करनी ही चाहिए और इस उद्देश्य से मुन्ना नाव लेकर निकल पड़ा उसी समंदर की सेर पर अपने माता पिता की खोज में आज 20 साल बाद वो वापस उसी जगे था समंदर के बीच में और ठीक 20 साल पहले की तरह आज भी उसके सामने बड़ी बड़ी लहरे आ गए और इस बार भी लहरों ने उसकी नाव तोड़ दी बचाओ, बचाओ मुन्ना तैरने की कोशिश कर रहा था पर गहरे समंदर में वो तेर नहीं पा रहा था उसकी आवाज सुन एक मचवारा अपनी नाव लेकर उसके पास आया बेहोशी के आलाम में उसने मुन्ना को अपनी नाव पर खीचा और फिर उसे अपने घर ले आया वहाँ वैद ने मुन्ना का इलाज किया कई दिन तक मुन्ना बेहोश था फिर एक दिन एक साप हरी की जोपड़ी में घुसाया साप, साप साप की फुनकार सुनकर मुन्ना को होश आ गया मुन्ना ने तुरंथ ही उस साप को पकड़ लिया अरे देवा, वो तुझे काट लेगा बेटा आप डरो मतमा जी, मैं सपे रहूं ये मुझे कुछ नहीं करेगा मुन्ना ने उस साप को एक डिपे में बंद कर दिया अरे देवा, तुने तो हमारी जान बचा ली धन्यवाद बेटा, आपका भी धन्यवाद मुझे तो लगता था, कि उन लहरों में मैं मर ही जाऊंगा बेटा, तु मच्छु आरा तो नहीं है तो तु कहरे समंदर में गया ही क्यों था अपने माता पिता को ढूणने के लिए बीच साल पहले इसी समंदर में वो मुझसे बिछड गये थे जै बेटा, तु हमारा ही बेटा है, हमारा जै बीच साल से हम तुझे ढूण रहे है मा, बाबा, आखिर मैंने आप लोगों को ढूण ही लिया मुझना ने अपने माता पिता को गले लगा लिया जिस समंदर ने जै को उसके परिवार से अलग किया था आज उसी समंदर ने उन्हें मिलवाया था इसे ही तो कहते है नियती का नया बिचडे हुए बेटे को आखिर अपना परिवार मिल ही गया